Hello students, voice of various tenses जो कि वॉइस चेंज का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसका मैंने तीन ठो पार्ट जो है सिंपल प्रेजेंट, सिंपल पास्ट और सिंपल फ्यूचर इसके पहले वाले वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ और ये है मेरा वो नेक्स्ट वीडियो। तो आज का जो टॉपिक है इसी बेस पे वो है present perfect. Present perfect topic है। और अगर आप लोग मेरे पहले वाले वीडियो को यहाँ पे देख के उसके बाद यहाँ पे आइएगा तो बहुत ही हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए। और मैंने आई बटन पे लिंक दे दिया है, जाके फटाफट से देख लीजिए। फिर चलिए अब इसके क्लास को स्टार्ट करते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट है, ओके, प्रेजेंट परफेक्ट। तो सबसे पहले एज यूजुअल वर्ड ऑर्डर हम दे देते हैं ताकि इसको आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी हो। जब एक्टिव वॉइस रहेगा तो उस समय क्या क्या रहेगा, सब्जेक्ट प्लस हैज़ और have plus past participle, ठीक है। ये है एक ठो rule, subject plus has have plus past participle रहेगा जब एक्टिव में रहेगा तो। या, याद रहे प्रेजेंट परफेक्ट के टेंस में। अगर हम लोग पैसिव में जाते हैं तो कैसा इसका स्ट्रक्चर आ जाएगा, कुछ ऐसा, सब्जेक्ट प्लस हैज़ और have plus been. Has have के साथ जब भी हम लोग वॉइस चेंज के पैसिव में जाता है तो उसमें बीन जरूर लगता है, हाँ, प्लस पास्ट पार्टिसिपल हो गया। This is the process. चलिए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आइडिया क्लियर हो जाए हम लोगों का। तो first example is example one, I have given a pen. Okay, this is a sentence in active voice. इसमें क्या क्या आ जा रहा है, सब्जेक्ट आ जा रहा है, ये रहा हैज़ और हैव, आई के साथ हमेशा हैव लगता है। ये रहा हम लोग का गिवन यानी कि पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म, और ये रहा हम लोग का ऑब्जेक्ट। ओके, तो इसका हम लोग क्या करना है, पैसिव में चेंज करना है। कैसे करेंगे, a pen has been given by me. Okay, extra क्या लग गया, बीन, क्योंकि हैज़ हैव या फिर हैड हो, इन तीनों के साथ हमेशा बीन लगता है। ओके, तो ये ऑब्जेक्ट में था सब्जेक्ट में आ गया, ये सब्जेक्ट में था ऑब्जेक्ट में आ गया, बाई लग गया यहाँ पे और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म लग गया है। तो ये पूरी तरह से जो है पैसिव को इंडिकेट करता है और ये पैसिव बनाने का एक रूल है जो आप लोग को पता होना चाहिए। अब नेक्स्ट है example two. Okay, next is example two, we have written a letter. Okay, this is the example. And what should be the answer in the passive voice? Passive voice में आंसर क्या होगा, a letter has been written by us. Okay, और लेटर के साथ तो हैज़ लगता है, हैव नहीं लगता कभी भी, क्योंकि ये जो है थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, इसलिए यहाँ पे, और उसी तरह पेन में भी हम लोग का हैज़ ही लगा था। तो a letter has been written past participle form by us. Okay, अब देख लेते हैं हम लोग एग्जाम्पल थ्री में, हैव दे गिवन यू, क्या होगा इसका चेंज? इसका तो समझ में ही आ रहा है कि, अ, ओ sorry, have they given you, तो this is in question, right. तो इसका आंसर भी हम लोग का पैसिव में जब चेंज करेंगे वो भी क्वेश्चन में ही आएगा। तो क्या हो जाएगा इसका, have you been given by them, हो गया, दिस इज ए चेंज। अब इंपॉर्टेंट नोट्स कुछ देख लो, कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स, ठीक है। क्या है इंपॉर्टेंट नोट कि जो ऑक्सिलरी वर्ब हम लोग का रहता है कौन है, यानी कि हैज और हैव, एंड जो हम लोग का मेन वर्ब रहता है, ओके, जो कि पास्ट पार्टिसिपल में रहता है, मेन वर्ब पास्ट पार्टिसिपल में रहता है, ओके। तो इन दोनों के बीच में हमेशा क्या लगना चाहिए, टू बी वर्ब लगना चाहिए, जो कि है बीन, ठीक है। हैज या हैव का जो टू बी वर्ब होता है वो होता है बीन। तो ऑक्सिलरी वर्ब यानी कि, अ, ये रहा हैज, हैव, और पास्ट पार्टिसिपल यानी कि ये रहा रिटर्न, इन दोनों के बीच में हमेशा याद रहे कि बीन लगता है, ओके, इन द स्टेटमेंट, जो भी स्टेटमेंट वाला Sentence रहता है उसमें, ओके डन। ये तो रहा पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट क्या है कि नंबर और पर्सन, यानी कि जो हम लोग का Noun रहता है, सब्जेक्ट रहता है, उसको जब हम लोग हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करेंगे उसको किसको देख के करेंगे, नंबर और पर्सन देखकर कि कौन सा नंबर है, सिंगुलर या प्लूरल, कौन सा पर्सन है, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन या थर्ड पर्सन, इसके हिसाब से ही हम लोग हैज या हैव को बैठाएँगे वहाँ पे, okay. Next topic is past perfect, okay, ये हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है। यहाँ पे परफेक्ट टेंस में Sentence रहेगा लेकिन वो पास्ट में रहेगा। अच्छा, और अगर आप लोगों को टेंस से रिलेटेड कोई भी समस्या है, कोई भी दिक्कत है, तो मैंने टेंस से रिलेटेड वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग उसे देख लीजिएगा। पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट क्या होता है, ये सभी तमाम चीज़ें मैंने बहुत अच्छी तरह से वहाँ पर डिस्कस किया है, आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं। पास्ट परफेक्ट में एक्टिव से पैसिव बनाने में वर्ड ऑर्डर क्या रहता है, एक्टिव में कैसा रहेगा स्ट्रक्चर, एक subject had plus past participle, okay. और अगर यही चीज़ हम लोग पैसिव में करने जाए तो सब्जेक्ट plus had plus past participle. Okay, ये हो गया। यहाँ पे हैड हो गया ना, क्योंकि ये पास्ट में है। प्रेजेंट में जो, अ, प्रेजेंट में जो हैज़ या हैव रहता है हेल्पिंग वर्ब या फिर ऑक्सिलरी वर्ब, ये वही चीज़ पास्ट में क्या बदल जाता है, हैड में बदल जाता है। ओके, पास्ट में हैव का भी हैड ही लगेगा और हैज़ का भी हैड ही यूज होगा। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है I had given a mango. Okay, this is the first example. How to change in the passive. Passive में कैसे चेंज करें? A mango had been given by me. Okay, change हो गया, had been plus past participle by me. Okay, यहाँ पे एक चीज, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक चीज बीन, ओके, ऐड हो गया, had plus been plus past participle. तो उसी तरह had been past participle by me. Okay, अब देखते हैं एग्जाम्पल नंबर टू पे क्या एग्जाम्पल है। Sadhana had taught him. Okay, इसका भी एज यूजुअल बहुत ही सिंपल है, he had been taught by Sadhana. Done. Example three देख लेते हैं, ये थोड़ा क्वेश्चन वाला है एग्जाम्पल, तो इंटरेस्टेड होगा। डब्ल्यू एच वर्ड वाला, when had she sung a song. Okay, देखने में ही लग रहा है डब्ल्यू एच से, वर्ड से है और इसका जो है क्वेश्चन बना है, तो इसका स्टेटमेंट हम लोग कैसे चेंज करेंगे? सो सिंपल, व्हेन जो डब्ल्यू एच वर्ड है वो अपना प्लेस कभी भी चेंज नहीं करेगा। When had a song been sung by her. Okay, this is a change of a interrogative sentence into the passive voice. A song का जो है हैड बीन होगा, तो हैड जो है आगे चला आएगा क्योंकि क्वेश्चन है, बीन संग यानी कि past participle by her. Past perfect में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि नोट कर लेना चाहिए। वो क्या है कि जब भी हम लोग Passive voice बनाते हैं उस समय वर्ब का जो थर्ड फॉर्म रहता है, जो पास्ट पार्टिसिपल हम लोग यूज़ करते हैं, उसके पहले हमेशा हैड लगेगा और ठीक इसके बाद हमेशा बीन लगेगा। ठीक है, ये तो कॉमन सा चीज़ है जो कि मैंने वर्ड ऑर्डर में पहले ही बता दिया था। थर्ड फॉर्म जो वर्ब का थर्ड फॉर्म है उसके पहले हैड और ठीक उसके बाद में बीन लगेगा। ओके, अब आ जाते हैं फ्यूचर परफेक्ट में।
फ्यूचर परफेक्ट। ये रहा हम लोग का टेंस। इसका क्या है वर्ड ऑर्डर? वर्ड ऑर्डर कुछ इस तरह से है। एक्टिव में अगर हम लोग देखें तो इसका स्ट्रक्चर कैसा रहेगा? सब्जेक्ट प्लस शैल और will plus have plus past participle. Okay, ये हो गया। परफेक्ट है ना, तो यहाँ पे हैव लगेगा ही, और फ्यूचर है तो शैल या विल लगेगा। कहीं भी परफेक्ट अगर दिख रहा है तो वो हैज या हैव या हैड प्लस क्या हो जाता है? पास्ट पार्टिसिपल, यानी कि भी का थर्ड फॉर्म। अब देखते हैं इसका पैसिव का रूल क्या है। यहाँ पे क्या क्या है? सब्जेक्ट प्लस शैल और will plus have been plus past participle. Okay, ये रहा हम लोग का रूल। अब इस पे ही अप्लाई करके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो एग्जाम्पल वन हो गया, I shall have killed a hen, एक मुर्गी मारा है। तो देखो यहाँ पे जो हैव है, देखिए ये हैव के जगह पे ऐसा ना हो कि हम लोग नेक्स्ट में चेंज करके हैड कर दे या हैज़ कर दे, नहीं, ये जो हैव है हमेशा से ही रहेगा क्योंकि परफेक्ट में है, परफेक्ट में जो हैव या हैव बीन Passive voice में जाके लगता है, इसका हैज़ बीन हम लोग ना कर दे कभी भी, ठीक है, ये बस एक रूल है। तो इसका चेंज कैसे होगा? A hen will have been killed by me. Okay, this is the correct answer. Okay, a hen will have been killed by me, this is the change. अब एग्जाम्पल टू देख लीजिए, he will have done his work. Okay, this is the sentence in active voice. इसका हम पैसिव में कैसे चेंज कर सकते हैं? His work have been, देखो यहाँ, देखिए यहाँ पे भी हैव बीन लगा है, ओके, हैव लगा है, नॉट हैज। इसमें हम लोग चेंज नहीं कर सकते हैं, हैव है तो हैव ही चलता रहेगा, इसलिए यहाँ पे देखिए हैव और हैज करके देता, राइट, बट यहाँ पे ओनली हैव दिया हुआ है, ठीक है, ये रूल याद रहे। Have been done by him. Okay, ये हो गया। यहाँ तक आई थिंक आइडिया क्लियर है। हाँ, कुछ पॉइंट्स हैं जो कि हम लोग को, अ, हमेशा से याद रखना है, जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं हमेशा देती हूँ। तो फ्यूचर परफेक्ट में जो Passive voice जब हम लोग बनाते हैं उस समय विल या शैल लगता है, राइट, तो इसके बाद हैव लगेगा, ये श्योर है, और उसके बाद बीन लगेगा। ओके, प्लस क्या लग जाएगा हम लोग का? पास्ट पार्टिसिपल। कभी यहाँ पे हम लोग we to ना यूज़ कर ले। Okay, this is the basic रूल जो कि हम लोग का हर समय माइंड में रहना चाहिए। ओके, नेक्स्ट है present continuous. Okay, this is the tense. इसका हम सबसे पहले वर्ड ऑर्डर देख लेते हैं। वर्ड ऑर्डर क्या आ जाएगा? एक्टिव में क्या आता है word order? Subject plus am is are plus verb plus I N G. Since यहाँ पे कंटिन्यूअस बोल रहा है तो कंटिन्यूअस मतलब क्या, जारी है, ये चल रहा है, अभी भी, अभी भी कर रहा है, तो यहाँ पे जो है आई एन जी का यूज़ होता है वर्ब के साथ। ये तो हम लोग को पता ही है, जिस किसी ने भी टेंस को बहुत अच्छे से किया होगा वो लोग जानते ही होंगे, बहुत ये सब, अ, बेसिक टॉपिक है, राइट। और अगर आप लोगों ने अभी तक, अ, टेंस से रिलेटेड कुछ भी चीज़, अ, किसी भी चीज़ में मिस्टेक है आप लोग या, अ, क्या बोलते हैं डाउट है, आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके देख लीजिएगा, मैंने एक वॉइस चेंज पे भी वीडियो अपलोड कर दिया है। Plus past participle, okay, this is a rule. Verb plus I N G हट जाता है तो am is are plus B I N G being plus past participle हो जाता है। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, आइडिया क्लियर हो जाएँगे। Example one, what's example? She is doing the work, वह यह काम कर रही है, कर रही है, अभी भी हो रहा है काम, ठीक है, तो इसलिए आई एन जी कंटिन्यूअस है। इसका कैसे चेंज होगा in the passive voice? The work is being done by her. Okay, being लग गया। बीइंग जो है वो, अ, टू बी वर्ब है। ओके, पास्ट पार्टिसिपल ये रहा हम लोग का, इसके साथ एक तो टू बी वर्ब लग जाता है, वो है बीइंग। नेक्स्ट एग्जाम्पल है example number two, I am reading a book. Okay, this is example. How to change it? It's very simple. A book is being read by me. Okay, read we third में रीड का रीड ही होता है। ओके, तो a book is being read by me हो गया। इसका बहुत ही इजीली चेंज कर लिया हम लोग Passive voice में। कंटिन्यूअस तो कुछ है नहीं, बस क्या रखना है हम लोग को माइंड में जो है वर्ड ऑर्डर को याद रखना है हमेशा से। एग्जाम्पल थ्री देख लेते हैं। ये क्वेश्चन वाला है, क्वेश्चन वाला हमेशा हम देते हैं एक ठो, अ, क्योंकि इससे आइडिया क्लियर हो जाते हैं। Is she not singing a song, क्या वह एक गाना नहीं गा रही है? ओके, तो इसका क्या हो जाएगा चेंज Passive voice में? Is a song not being sung by her. Okay, this is a change in the passive voice. और ये क्वेश्चन वाला स्टेटमेंट था, इसीलिए अ सॉन्ग इज होता तो is a song not being sung by her. Okay, अब प्रेजेंट कंटिन्यूअस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि याद रखने वाली है। समटाइम्स हम लोग इसको भूल जाते हैं। जब भी हम लोग एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं किसी भी प्रेजेंट कंटिन्यूअस वाले Sentence को, तो उस समय क्या होता है, टू बी वर्ब कौन है प्रेजेंट का, to be verb of present tense, present tense का टू बी वर्ब कौन होता है, एम, इज और आर, ठीक है, ये होता है। इसके साथ क्या लगाएँगे, past participle, past participle form लगेगा। और क्या लग जाता है हम लोग का, अच्छा इसके ठीक बाद ही पहले बीइंग लगता है, उसके बाद past participle. Okay, am is are plus being plus past participle form of the main verb. Okay, ये कुछ बेसिक रूल है जो कुछ हमेशा हम लोग को फॉरगेट नहीं करना है, याद रखना है, तो फिर चीज़ें आसान हो जाती है। अच्छा, अब हम लोग चलते हैं पास्ट कंटिन्यूअस की ओर। ये रहा, इसका वर्ड ऑर्डर क्या है, इसका वर्ड ऑर्डर क्या होगा, एक्टिव में सब्जेक्ट, सिंस यहाँ पे पास्ट दिखा रहा है तो पास्ट ही रहेगा, जो टू बी वर्ब है वो पास्ट में रहेगा। टू बी वर्ब ना should be in inverted comma, कहाँ गया, ये रहा टू बी वर्ब। ओके, जो सब्जेक्ट है इसके बाद क्या यूज होगा, प्लस वाज और were plus verb plus I N G, हो गया। अब अगर हम लोग इसको पैसिव में चेंज करने जाए इसी चीज़ को, क्या आ जाएगा यहाँ पर हम लोग का, सब्जेक्ट प्लस वाज बीइंग और were being, okay, plus past participle. Okay, तो ये अ, कुछ दो ठो रूल्स हो गए एक्टिव में और पैसिव में। Two rules were there. Since यहाँ पे पास्ट है तो वाज वेयर लग रहा है, सिंस यहाँ पे कंटिन्यूअस है तो verb plus I N G, continuous जहाँ भी रहेगा वर्ब प्लस आई एन जी लगना मस्ट है। वाज कब लगता है सिंगुलर में, और वेयर कब लगता है प्लूरल के साथ, ठीक है, ये तो पता ही है, बेसिक चीज़ है। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। Example was is like that, Sudha was teaching her, ठीक है। तो इसका पैसिव में कैसे चेंज हो जाएगा? सी, हर का सी हो जाता है, was being taught by Sudha. Okay, ये हो गया पैसिव में। अब हम लोग एग्जाम्पल टू देख लेते हैं। Rohan was doing the work. Okay, how to change in the passive? The work was being done by Rohan. Okay, यहाँ पे वाज लगा है क्योंकि एक तो काम है, बता ही दिया मैंने पहले, वाज मतलब सिंगुलर और वेयर तभी लगेगा जब वो प्लूरल में या बहुवचन में हो। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, example three, he was pushing you. Okay, इसका क्या चेंज हो जाएगा? You were, you के साथ वेयर लगता है क्योंकि ये प्लूरल जो, ये जो प्रोनाउन है ये प्लूरल को इंडिकेट करता है। Being pushed by him. Okay, were being past participle by him, he का हो जाता है हिम। ओके, तो यहाँ पे कुछ बातें याद रखने वाली हैं कि, अ, वो बातें ये हैं कि इंपॉर्टेंट पॉइंट में आप लोग नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। जब भी हम लोग किसी पास्ट कंटिन्यूअस को वॉइस, अ, Passive voice में चेंज करते हैं तो उस समय क्या क्या आता है? To be verb. To be verb कौन कौन है in the past tense? Past tense में जो टू बी वर्ब रहता है वो कौन कौन है? वाज वेयर वेयर है या है कि नहीं? फिर टू बी वर्ब का present tense, okay, present tense बोला, सॉरी, प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म जो कौन है? बीइंग है। ओके, ये हुआ। तो यहाँ पे to be verb past tense में was were, to be verb का प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म है बीइंग। तो कैसे हम लोग, या क्या चीज़ हम लोग यहाँ पे रिमेंबर करना होगा कि सबसे पहले ये टू बी वर्ब का पास्ट टेंस वाला वाज वेयर लगेगा, ये तो पता है, प्लस में क्या लग जाएगा? बीइंग लग जाएगा। ओके, जो कि टू बी वर्ब का पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म है, प्लस में एकदम एंड में पास्ट पार्टिसिपल लग जाता है। ठीक है, उसके बाद जो भी कॉम्प्लीमेंट या ऑब्जेक्ट जो अभी आता ही है, ये चीज़ बेसिक है, ये चीज़ ज़्यादातर कंफ्यूजन हो जाता है ज़्यादातर टेंसेस में, तो हम लोग को याद रखना चाहिए। अगर आप लोग वॉइस ऑफ वेरियस टेंसेस का तीन टू पार्ट जो मैंने बता दिया, सिंपल प्रेजेंट, सिंपल पास्ट और सिंपल फ्यूचर, उसको देखना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, साथ ही साथ आई बटन में भी लिंक है, उसे आप लोग देख लीजिए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप लोगों को ये, अ, मेरा वॉइस चेंज का कंटेंट अच्छा लगा हो तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि जितने सारे मैं नए नए videos का अपडेट डालती हूँ आपके पास आ जाए। और मेरे चैनल, अ, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अ, see you on the next video. Thanks for watching.